Hello friends, this is Samit Gaurav और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग HSIL Ltd के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसके चार्ट पे एक Rounding Bottom Pattern बन रहा है और साथ ही साथ हमने वॉल्यूम भी अच्छे दिखाई दे रहे हैं और एमएसीडी का क्रॉसओवर इसमें हो चुका है ऑलरेडी और आज की डेट में हमें आरएसआई पे भी एक बुलिश स्ट्रेंथ दिखाई दे रही है। तो ये कई सारे रीज़न हैं इस कंपनी के बारे में डिस्कस करने के लिए। तो कंपनी के हम आज डिटेल में analysis करेंगे, लेकिन analysis करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिए, जहां पे मैं कई सारी रिसर्च पोस्ट करता हूं और उसका आप बेनिफिट उठा सकते हैं। ये देखिए, The Way of Growth के नाम से हमारा चैनल है, इसको आप टेलीग्राम पे टाइप करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा, नहीं तो मैंने Youtube की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं डायरेक्टली। और अभी साथ साथ यहाँ पे आप देखिए, जो Upstox में अगर Demat Account ओपन कराते हैं तो उसमें क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे आपको। देखिए, दीपावली से पहले अगर आप Demat Account ओपन कराते हैं Upstox में तो आपको लगभग बयालीस सौ के बेनिफिट मिलेंगे। क्या बेनिफिट है आपको दिखा देते हैं। ये दीपावली पे ऑफर चल रहा है हमारा, और आप लोग जानते हैं कि Upstox अब इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट ब्रोकर है, नंबर, नंबर वन पे भी Zerodha है और नंबर टू पे है अभी Upstox चल रहा है, जिसको आप लोग ये भी जानते होंगे कि ये स्टॉक में रतन टाटा ने भी investment किया है, तो बहुत ही सेफ ही है ये प्रोडक्ट, तो इसमें हमें कोई डाउट नहीं है। और बेनिफिट्स क्या है देखिए, आप अकाउंट ओपनिंग चार्ज यहाँ पे बिल्कुल फ्री है। Zerodha में आपको लगभग 200 प्लस हंड्रेड रुपीज़ लगते हैं इक्विटी एंड कमोडिटी का अकाउंट ओपन कराने के लिए। यहाँ पे आपको फ्री अकाउंट ओपन होगा आपका। यहाँ पे लाइफ टाइम जैसा कि डिलीवरी पे आपको कोई भी ब्रोकरेज नहीं चार्ज होगी, वो यहाँ पे फ्री रहेगी आपकी। एफ एंड ओ में अगर आप ट्रेड करते हैं या इंट्राडे ट्रेड करते हैं या कमोडिटी में ट्रेड करते हैं तो आपको तीस दिन की जो भी आपकी ब्रोकरेज लगेगी वो आपको क्रेडिट हो जाएगी, आपको वापस हो जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि तीस दिन में आपकी जो भी ब्रोकरेज होगी वो आपकी वापस हो जाएगी। उसके बाद में जो बेनिफिट्स हैं इसके अलावा बयालीस सौ के बेनिफिट्स ये हैं कि, कि free money control pro yearly subscription है, वो भी लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास है, वो आपको फ्री मिलेगा। स्टॉक एज की प्रीमियम मेंबरशिप मिल जाएगी जो कि लगभग एक हज़ार रुपये की है, वो भी आपको फ्री मिल जाएगी। अगर आप बिगिनर हैं स्टॉक मार्केट में, आपको अभी स्टॉक मार्केट की बेसिक नहीं पता है, तो आप, आपको यहाँ पे स्टॉक मार्केट पे एक बिगिनर्स का कोर्स मिल जाएगा जिसकी लगभग एक हज़ार रुपये वैल्यू है, ये भी आपको फ्री मिल जाएगा। लगभग ये चार हज़ार रुपये हो गए और दो सौ रुपये आपको कैशबैक मिल जाएगा The Way of Growth के तरफ से। तो लगभग बयालीस सौ का आपको बेनिफिट मिल जाएगा अगर आप इस लिंक के थ्रू अपना Demat Account ओपन कराते हैं। आप Demat Account ओपन कराइए, मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए, आपको ये सारे बेनिफिट मैं आपको अ, हम, हम, हमारी तरफ से जो बेनिफिट होता है हम आपको आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। बाकी ये सारे बेनिफिट आपको वहीं पे मिल जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप Demat Account का ये फ़ायदा उठाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपकी तरफ से कोई चार्ज नहीं लगेगा और आपको लगभग बयालीस सौ के बेनिफिट्स मिल जाएंगे। और चैनल चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे कई सारी मैं रिसर्च पोस्ट करता हूँ, स्टॉक भी पोस्ट करता हूँ, तो उसका आप लोग बेनिफिट उठाइए। तो अब हम चलते हैं अपनी रिसर्च के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि HSIL Ltd का जब आप यहाँ पे अपडेट में जाएंगे तो यहाँ पे इन्होंने जो अभी रिजल्ट पोस्ट किया है, इस रिजल्ट्स में जो क्यू टू का रिजल्ट पोस्ट किया है सितंबर 2020 में, तो यहाँ पे लगभग इनकी जो प्रॉफिट आया है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पैट जो आया है 36.5 करोड़ का पैट है, जो कि अगर पिछले साल के मुकाबले इसी क्वार्टर में कंपेयर करेंगे तो लगभग इनका 15 करोड़ का था। और अभी देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ दिखाई है इन्होंने इस क्वार्टर में प्रॉफिट में। उसके बाद में आप देखिए इनकम जो थी इस साल की 426 करोड़ की थी, पिछले साल इनकी 470 करोड़ की थी। तो इनकम यानी सेल्स में जो थोड़ी सी हमें यहाँ पे डाउन साइड दिखाई दे रही है। अभी हम इसका डिटेल में भी देखेंगे कि क्वार्टरली रिजल्ट में इन्होंने कैसा परफॉर्मेंस दी है, वो हम कंपेयर करेंगे। तो आप वीडियो को साथ में बने रहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि कंपनी ने बाईबैक के जो प्रपोजल था उसको अप्रूव कर दिया है, उसको अप्रूवल दे दिया है और 105 रुपये पे कंपनी अपने शेयर को बाईबैक कर रही है। उस बाईबैक की वैल्यू लगभग 70 करोड़ होगी और अभी कंपनी का प्राइस दोस्तों 82 रुपये चल रहा है। 105 पे कंपनी बाईबैक कर रही है अपने शेयर को और प्राइस चल रहा है 82। तो ये एक पॉजिटिव संकेत है कि कंपनी ये चाह रही है कि कंपनी का अभी प्राइस 105 के जो बाई कर रही है तो ये प्राइस वहाँ तक टच करने की कोशिश करेगा। ये 100% श्योर नहीं होता है, लेकिन मोटा मोटी कंपनी की जो प्रमोटर जब अपनी कंपनी के शेयर को ऊपर रेट पे बाई कर रहे हैं तो हम भी वहाँ पे थोड़ा बहुत तो बेनिफिट उठा सकते हैं। तो अभी जो इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न है, यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग 53.91 परसेंट की है और जब जब ये बाईबैक कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग बढ़ जाएगी अगले क्वार्टर में। उसके बाद में आप देखें एफ आई एस के पास में, एफ आई एस ने भी रिसेंटली यहाँ पे थोड़ी सी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है और रिसेंटली 3.14% की एफ आई एस की होल्डिंग है और डी आई एस की होल्डिंग 4.55% की है। और उसके बाद में अगर आप शेयर होल्डर्स में देखेंगे तो प्रमोटर्स में बहुत सारे यहाँ पे प्रमोटर्स हैं। उसके बाद में पब्लिक में अगर आप देखेंगे तो पब्लिक में ये सारे इनके पास में होल्डिंग्स हैं, लगभग 1% से ज़्यादा जो होल्डिंग होती है वो आपको यहाँ पे पब्लिक होल्डिंग पे दिखाई देती है। और यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनके पास में भी इसी हिसाब से इनकी होल्डिंग है, तो आप ये चेकआउट कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा नहीं है। अब हम सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो हम आपको पहले दिखाते हैं। तो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप देखिए 5 नवंबर 2020 को बल्क डील हुई है। बल्क डील में यहाँ पे लगभग छः हज़ार छः लाख साठ हज़ार शेयर बाई किए गए हैं सेवेंटी नाइन रुपीज़ पे।
H S I L limited ने ही बाई किए हैं इस शेयर को, यहाँ पे इतनी सारी क्वांटिटी बाई की। उसके बाद में आप देखिए ये दो नवंबर को भी एक ट्रांजेक्शन कंप्लीट हुई थी, यहाँ पे भी लगभग चार लाख साठ हज़ार शेयर बाई किए गए थे सेवेंटी फाइव रुपीज़ के भाव पे। उससे पहले आप देखिए बीस अक्टूबर को भी लगभग चार लाख तिरसठ हज़ार शेयर बाई किए गए थे सेवेंटी टू रुपीज़ पे के भाव पे। उससे पहले आप देखिए सोलह अक्टूबर को पाँच लाख पचास हज़ार शेयर बाई किए गए थे बहत्तर रुपये की प्राइस पे। उससे पहले फरवरी, अब फरवरी में बाई किए थे, अब फरवरी को छोड़ देते हैं। आप रिसेंट में आप देखिए एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार, लगभग चार ट्रांजेक्शन में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में शेयर को बाई किया गया है। ये सो अभी इस बाइंग इस मतलब हमें ये निकलता है कि कंपनी में कुछ ना कुछ पॉजिटिव ज़रूर होने वाला है, जहाँ पे प्रमोटर भी एक सौ पाँच रुपये के रेट पे बाई करने के लिए तैयार हैं। और यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे ये बाई करते हुए चल भी रहे हैं seventy two, seventy, seventy five, seventy nine तक यहाँ पे ये H S I L limited company के शेयर को बाई कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव बात है इस कंपनी के लिए, जो हम लोग डिस्कस करते चलेंगे कि क्या-क्या पॉजिटिव बातें हैं और क्या-क्या निगेटिव बातें हैं। अब थोड़ा सा हम फंडामेंटल आपको यहाँ दिखा देते हैं। फंडामेंटल में आप देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं H S I L limited जो है, आप हिंडवेयर का नाम सुना होगा, वो सैनिटरी प्रोडक्ट जो आते हैं वो सारे इसी कंपनी के ही हैं। तो अभी हम उसके में डिटेल में डिस्कस करेंगे। ई पी एस इसका फाइव फाइव फाइव, अभी ये चीज़ें हम आपको स्क्रीन डॉट इन पे हम दिखाते हैं, ठीक है। देखिए H S I L limited, यहाँ पे आप देखिए इसको पढ़ सकते हैं इसके बारे में। H S I L is engage in the business of manufacturing, selling and trading of the of building products, packaging products, consumer products and retail businesses, ठीक है। और ये देखिए हिंडवेयर होम डॉट कॉम, ठीक है, ये इसकी वेबसाइट है। आपने हिंडवेयर के प्रोडक्ट देखे होंगे, सैनिटरी प्रोडक्ट आपने देखे होंगे, कई काफ़ी अच्छा प्रीमियम ब्रांड है और वहाँ पे अच्छी खासी उसकी मार्केट में वैल्यू है। तो यहाँ पे आप देखिए मार्केट कैप पाँच सौ अट्ठानवे करोड़ की है, करंट प्राइस 82 का है, इसका हाई 84 और 32 का लो था जो अभी मार्च, मार्च में बनाया था कंपनी ने। स्टॉक को, स्टॉक का जो पी है 15.6 का है, बुक वैल्यू लगभग 173 की है दोस्तों। बुक वैल्यू आप देख सकते हैं कि 173 की तो इसकी बुक वैल्यू है, मतलब आज की डेट में कंपनी को बेच दिया जाए तो आपका एक शेयर की प्राइस लगभग एक सौ तिहत्तर रुपये निकलेगी। तो बुक वैल्यू से कब कई नीचे अभी आधे प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है, तो बहुत सारी अभी हमें इसमें ग्रोथ दिख सकती है आगे आने समय में, वो हम देखेंगे, टाइम लगेगा, लेकिन कितनी आ, कितना टाइम लगेगा वो नहीं डिफाइन है। लेकिन हाँ, कंपनी यहाँ से हम एक फंडामेंटली अंडरस्टैंडिंग के लिए समझ सकते हैं कि कंपनी अभी यहाँ पे अंडर वैल्यूड है और साथ साथ में प्रोमोटर भी पॉजिटिव है, कई सारी बल्क डील भी हुई है जहाँ पे इस, इस कंपनी में बाइंग भी हुई है। तो डिविडेंड यील्ड three point six three percent की है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है लेकिन ठीक है। Return on capital employed six point six four percent का, रिटर्न ऑन इक्विटी three point seven four percent की है, फेस वैल्यू लगभग दो रुपये की है, प्रमोटर की होल्डिंग 53.9% की है, इंडस्ट्री पी 15.6 का है जो कि अभी स्टॉक के पी के लगभग अप्रॉक्सीमेट सेम ही है। Debt to equity ratio point seven four का है, जो वन से रेशियो जिसका कम होता है डेट टू इक्विटी रेशियो, उस पर मैं मानता हूँ कि उसको मैं पॉजिटिव मानता हूँ, तो यहाँ पे वन से कम ही है, हायर एंड पे ही है, लेकिन ठीक है चलो। उसके साथ साथ हम इंटरेस्ट कवरेज रेशियो देखते हैं दोस्तों। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो थोड़ा तीन चार के आसपास रहता है और आज की डेट में अगर इंटरेस्ट कवरेज रेशियो थोड़ा पाँच के आसपास रहता है तो मैं उसको अच्छा मानता हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो थोड़ा लोअर एंड पे है। इंटरप्राइज टू इबिटा वैल्यू बारह है, दस के नीचे रहती तो थोड़ा हमें अट्रैक्टिव लगती है, तो बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपेंसिव नहीं है, ठीक है। उसके बाद market cap to sales ratio point three seven का है, ये तो आप समझते ही हैं। और अभी आप देख ही रहे हैं कि जो बुक वैल्यू है लगभग अपने प्राइस से डबल पे ही ट्रेड कर रही है, तो यहाँ पे पॉइंट फोर एट का रेशियो ये भी दिखा रहा है। अब मेन इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो इसका क्वार्टरली रिजल्ट आया है, देखिए सितंबर 2020 में अभी कोरोना का ही टाइम चल रहा है, उसके बावजूद में भी देखिए इस क्वार्टर में तो हमें कोरोना का इफेक्ट दिखा था, क्योंकि जब इनकी सेल मार्च 2020 में चार सौ इकसठ करोड़ की थी और जून 2020 में दो सौ बावन करोड़ की सेल्स रह गई थी, यहाँ पे हमें एक निगेटिव दिखाई दिया था। लेकिन अब देखिए सितंबर 2020 में यहाँ पे फिर से सेल्स इंक्रीज होते हुए दिखाई दे रही हैं और यहाँ पे आप देखिए इन्होंने प्रॉफिट भी मार्च के मुकाबले अच्छा यहाँ पे जनरेट किया है। ठीक है, यहाँ पे मार्च में 2020 में 9% का प्रॉफिट मार्जिन था और अब इनका 15% का प्रॉफिट मार्जिन हो गया। It means इन्होंने इस चीज़ को कंट्रोल किया, यानी एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया, सेल्स में इंक्रीज हुआ, एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया है और इसीलिए इनका प्रॉफिट बढ़ गया है। तो ये बहुत ही पॉजिटिव बात है कि कंपनी इस क्वार्टर में कंपनी ने अच्छा काम दिखाई दिया दिखाया है। और यहाँ पे अदर वैल्यू तेरह करोड़ की है, तो टो, टोटल अगर मिला के देखें तो थर्टी सिक्स का जो है इनका नेट प्रॉफिट निकल के आता है, जो कि पहले के क्वार्टर में आप देखिए निगेटिव हो गया था। मार्च के क्वार्टर में लगभग तीन करोड़ का प्रॉफिट था, उससे पहले सोलह करोड़ का था, पंद्रह करोड़ का था, चौदह करोड़ का था। तो लगभग आप देखिए पिछले क्वार्टर में चेंज देखा जाए तो यहाँ पे इनका सबसे अधिक प्रॉफिट निकल के आया है। हालांकि इसमें तेरह करोड़ की अदर इनकम भी इंक्लूड है, लेकिन फिर भी आ, इसमें आप पहले भी देखिए तो 21 करोड़ की यहाँ पे अदर इनकम इंक्लूड थी, फिर भी इनका प्रॉफिट तीन करोड़ का ही था। तो यहाँ पे इन्होंने अच्छा खासा यहाँ पे कंट्रोल किया है, ये मुझे पॉजिटिव लग रहा है दोस्तों। ईयरली ईयरली अगर आप रिजल्ट देखेंगे तो ईयरली में हमें आ, बहुत ज़्यादा यहाँ पे अंतर नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो मार्च में जो मार्च और जून के क्वार्टर में जो इनकी निगेटिविटी आई है एक दो क्वार्टर में, वो हमें क्वार्टरली रिजल्ट में ही दिखाई दे रही है। यहाँ पे हमें उतना ज़्यादा नहीं समझ में आएगा, क्योंकि अभी क्योंकि इसमें अभी वो चीज़ हमें यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रही, वो क्वार्टरली रिजल्ट में ही रिफ्लेक्ट होगी। लेकिन फिर भी अगर आप ओवरऑल देखा देखना चाहें तो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में यहाँ पे इनकी सेल्स जो है सोलह सौ अट्ठाईस करोड़ की है और प्रॉफिट जो निकल के आया एक सौ अट्ठानवे करोड़ का है, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे उतना सुधरा नहीं हमें दिखाई दे रहा है। मार्च 2020 तक इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन चौदह परसेंट का था, लेकिन अब इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पंद्रह परसेंट का ही रह गया है। इसको यहाँ पे ईयरली वाइज यानी कि अब आने, आगे आने वाले क्वार्टर्स में हम देखेंगे कि ये इन, ये इस चीज़ को कंट्रोल कर पाते हैं कि नहीं।
ठीक है, अब हम चलते हैं इसका बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में दोस्तों हमें कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं दिखाई दिया है, क्योंकि इनके रिजर्व्स जो थे मार्च 2018 में 1475 करोड़ के थे, लेकिन उसके बाद में इनके रिजर्व्स कम हुए हैं, जो कि मुझे अच्छा संकेत नहीं दिखाई देता है। तो फंडामेंटली ये थोड़े से मेरे लिए ये नेगेटिव पॉइंट है। लेकिन यहाँ पे बोरोइंग को यहाँ पे इन्होंने देखिए मार्च 2018 में 1230 करोड़ की बोरोइंग थी, फिर इन्होंने यहाँ पे बोरोइंग को अपना कम किया है, ये थोड़ा सा पॉजिटिव है, इस पर मैं प्लस पॉइंट दूंगा, इसे थम्स अप दूंगा। कैश फ्लोज 107 करोड़ के हैं, इन्वेस्टिंग में 115 करोड़ का पैसा इन्होंने इन्वेस्ट किया है। बाकी फाइनेंशियल एक्टिविटी में डिविडेंड वगैरह पे करने में या बोरोइंग वगैरह पे करने में यहाँ पे 2 करोड़ का नेगेटिव फिगर दिखा रहा है। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे कैश फ्लो नेगेटिव ही हमें दिखाई दे रहा है। हालांकि यहाँ पे investment और फाइनेंशियल एक्टिविटी में इन्होंने पैसा खर्च किया है, लेकिन जो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जो कैश जनरेट होना चाहिए वो उतना ज़्यादा नहीं था, इसलिए यहाँ पे ये नेगेटिव वैल्यू हमें दिखाई दे रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न हमने डिस्कस कर लिया है, आप यहाँ देख लीजिए। यहाँ पे जून 2018 में 2019 में 48.93% की होल्डिंग थी, फिर सितंबर 2019 में यहाँ पे इंक्रीज किया, यहाँ पे इंक्रीज नहीं किया, फिर मार्च 2020 में यहाँ पे इन्होंने अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया था और अभी तक यहाँ पे सेम ही है। लेकिन अब ये बाईबैक वाली जो न्यूज़ है वो कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पे प्रोमोटर की होल्डिंग बढ़ते हुए हमें दिखाई देगी। तो ठीक है दोस्तों, ये कई सारे पॉइंट थे हमने डिस्कस किए, जिसमें नेगेटिव कुछ पॉइंट थे, कुछ पॉजिटिव पॉइंट थे, लेकिन जो पॉजिटिव पॉइंट है वो मुझे बहुत ज़्यादा सॉलिड लग रहा है और चार्ट पे भी ये Rounding Bottom Pattern बना रहा है, ये बहुत ही सॉलिड पैटर्न होता है। शॉर्ट टर्म के लिए इसमें हम प्ले कर सकते हैं, इसमें अच्छे खासे में टारगेट भी मिल जाएंगे। तो इसको ध्यान में रखिए, अपने रडार में रखिए। इसमें बहुत सारे पॉइंट नेगेटिव हैं। ये जो इसने हाई बनाया था, अभी आप देखिए 83.50 का हाई था, यहाँ पे 25 सितंबर को बनाया था। उसके बाद में एक स्टॉक थोड़ा नीचे आया, थोड़ा कंसोलिडेट हुआ, फिर ऊपर निकलते हुए स्टॉक ने आज जो है पिछले हाई को तोड़ दिया है। पहले था eighty three point, eighty three point five zero का हाई था और आज की डेट में हाई जो है 84.40 का हाई है। तो पिछले हाई को इसने तोड़ के ऊपर निकला है। और आरएसआई भी यहाँ पे हमें बुलिश का सिग्नल दिखाई दे रही है, एमएसीडी भी क्रॉस हो चुकी है, वॉल्यूम भी यहाँ पे हमें इंक्रीज होते दिखाई दे रहे हैं। तो अगर ये लगभग 85 के ऊपर ये स्टॉक निकलता है दोस्तों, तो इसमें एक हमें फिर से एक नई तेज़ी दिखाई देगी। तो इस रडार को अपने, इस स्टॉक को अपने रडार में रखिए। 105 पे ये भी ध्यान रखिए, ध्यान रखिए कि 105 पे इसके प्रमोटर इसको बाय बैक कर रहे हैं। और अभी रिसेंट में लगभग 4-5 डील ऐसी हुई हैं जहां पे लगभग सवा सत्तर रुपये से लेके अस्सी रुपये के बीच में कई सारी खरीदारी की गई है, कई, कई, कई सारे बड़ी क्वांटिटी में स्टॉक को उठाया गया। तो उस चीज़ को भी ध्यान में रखिए। बाकी investment कैसे करना है, किस हिसाब से, मैंने आपको पहले ही बताया है कि आप अपनी मनी मैनेजमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि स्टॉक के परफॉर्मेंस के साथ साथ में मनी मैनेजमेंट के परफॉर्मेंस भी अच्छी होनी चाहिए, तभी आप शेयर मार्केट में अच्छा पैसा बना पाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए स्टॉक के साथ में, एक नई रिसर्च के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। Thank you very much.